हाय, मैं हूं जिया और आप देख रहे हैं exploring foreign invasion, I mean exploring history. और आज से हम शुरू करने वाले हैं मेडिवल इंडियन History. ये तो आज के एपिसोड में Delhi Sultanate. सो मेडिवल इंडिया शुरू होता है जब इंडिया में आए मुस्लिम्स और बाकी इन्वेडर्स की तरह मुस्लिम्स भी इंडिया में घुल मिल गए और उनका कल्चर, लैंग्वेज, फूड, आर्किटेक्चर सबकी झलक पूरे इंडिया में देखे जाने लगी। साथ ही यहाँ आकर मुस्लिम्स ने भी इंडियन कल्चर को अडॉप्ट किया और इसी वजह से इंडिया में एक मुस्लिम होने का एक्सपीरियंस दुनिया में सबसे यूनिक है। शुरू में पूरी मुस्लिम कम्युनिटी बस एक किंगडम के अंदर होती थी जिसे खिलाफत कहा जाता था और उसके रूलर को खलीफा। उमय्यद खिलाफत में पहली बार इंडिया में मुस्लिम इन्वेजन हुआ, लेड बाय मोहम्मद बिन कासिम, जिसने सिंध के इलाके पर कब्जा किया। उसके बाद खिलाफत कमजोर पड़ने लगी और मुस्लिम एम्पायर में भी छोटे-छोटे इंडिपेंडेंट एम्पायर्स बनने लगे, जिनमें से एक थी तुर्कों की गजनी एम्पायर, जिसके रूलर महमूद गजनवी ने इंडिया पर सत्रह बार हमले किए। लेकिन इसका मकसद सिर्फ प्लंडरिंग करना था, ना कि राज करना। ये पहला राजा था जिसने सुल्तान का टाइटल अपनाया। इसे अपने किंगडम का तो हीरो माना जाता है क्योंकि उसने गजनी में कभी दूसरों को हमला करने नहीं दिया, लेकिन इंडियन History में उसे एक प्लंडरर और डिस्ट्रॉयर ऑफ टेम्पल्स के तौर पर याद किया जाता है, जिसमें सबसे फेमस था गुजरात का सोमनाथ टेम्पल। उसके मरने के बाद गजनी की बागडोर एक दूसरे तुर्क फैमिली के पास चली गई, जिसका राजा Muhammad Ghori ने इंडिया पर एक बार फिर हमला किया और तराइन की पहली जंग में उसका मुकाबला हुआ पृथ्वीराज चौहान से, who was the president of India. क्या वो प्रेसिडेंट नहीं था? बट आलिया भट्ट ने तो okay okay he was not the president of India. उस वक्त इंडिया के नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट का इलाका राजपूतों का था और राजस्थान के चौहान्स ऑफ सांभर काफी इन्फ्लुएंशियल थे और पृथ्वीराज चौहान उनका सबसे पावरफुल रूलर था, जिसने सिर्फ ग्यारह साल की उम्र में गद्दी पर बैठने के बाद लगातार अपने एम्पायर को बढ़ाया। राजपूतों की आर्मी के सामने तुर्क टिक नहीं पाए, लेकिन राजपूतों में बहुत सारी फैमिलीज थीं जो छोटे-छोटे इलाकों पर राज करते थे और उनकी सभी फैमिलीज में बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन और कोऑर्डिनेशन नहीं था। एक और राजपूत रूलर जयचंद की बेटी संयुक्ता उसकी मर्जी के खिलाफ पृथ्वीराज के साथ भाग गई, जिससे राजपूतों में आपस में और तनाव बढ़ गया। पृथ्वीराज की इस लव स्टोरी को उसके कोर्ट पोएट चंद बरदाई ने अपनी बुक पृथ्वीराज रासो में लिखा है। इसी बीच Muhammad Ghori ने दोबारा हमला किया। उसकी आर्मी इस बार पहले से ज्यादा तैयार थी, लेकिन राजपूतों की आर्मी पहले से ज्यादा कमजोर थी और तराइन की दूसरी जंग में तुर्क जीत गए और इंडिया में मुस्लिम एम्पायर की शुरुआत हुई।
प्री इस्लामिक अरेबिया में स्लेवरी का सिस्टम था, यानी इंसानों को खरीदा और बेचा जाता था। लेकिन इस्लाम के आने के बाद अरेबिया में स्लेवरी का कॉन्सेप्ट बदल गया। इस्लाम ने एक बार में गुलामी को बैन नहीं किया, बल्कि धीरे धीरे इसकी जड़ें कमज़ोर की। इस्लाम में गुलामों को आज़ाद करना सबसे बड़ा पुण्य में से एक माना जाता है, जिसका नतीजा ये हुआ कि अरबों ने जितने गुलाम आज़ाद किए हैं, उतनी दुनिया की किसी और कम्युनिटी ने आज तक नहीं किए और ये प्रैक्टिस आज पूरी तरह से एक्सटिंक्ट है। Mahmood Ghori के Slave कुतुबुद्दीन ऐबक को भी उसने आज़ाद करके अपना गवर्नर बना दिया और उसके मरने के बाद कुतुबुद्दीन इंडिया का रूलर बना और slave dynasty या इल्बारी डायनेस्टी की शुरुआत हुई। और यहाँ से इंडियन मुस्लिम रूलर्स की लंबी चेन शुरू होती है, जिसके आखिर में है Mughals. लेकिन मुगल से पहले पाँच मुस्लिम डायनेस्टीज ने एक के बाद एक हुकूमत की, जिन्हें एक साथ Delhi Sultanate कहते हैं। कुतुबुद्दीन एक बहुत ही दानी राजा था, इसीलिए उसे लाख बख्श भी कहा जाता है। उसने अपने किंगडम का कैपिटल बनाया लाहौर को और अपने किंगडम में दो मस्जिदें बनवाई, दिल्ली की कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद और अजमेर की अढ़ाई दिन का झोपड़ा। उसने मशहूर सूफी सेंट कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के ऑनर में qutub minar की तामीर शुरू करवाई, लेकिन वो qutub minar के कंप्लीट होने से पहले ही पोलो खेलते हुए मारा गया। व्हाट? पोलो खेलते हुए मारा गया? उसके बाद उसके बेटे आराम शाह को राजा बनाया गया, लेकिन वो बिल्कुल बेकार राजा साबित हुआ और मिनिस्ट्री को लगा कि भलाई इसी में है कि उससे एक बेहतर शख्स को राजा बनाया जाए और नॉमिनीज की लिस्ट में सबसे ऊपर था अल्तमश या iltutmish. ये भी कुतुबुद्दीन ऐबक के गुलाम था, जिसने उसे आज़ाद करके अपना दामाद बना लिया था। उसने दिल्ली को अपने किंगडम का कैपिटल बनाया और qutub minar की कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट करवाया। उसने खवारिज्म शाह को अपने किंगडम में पनाह ना द करके इंडिया को Genghis Khan के हमले से बचाया। उसने एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत सारे रिफॉर्म्स किए, सिल्वर कॉइन्स टंका और कॉपर कॉइन्स जीतल इंट्रोड्यूस कराए। उसने इक्तदारी सिस्टम की शुरुआत की, जिसमें लोगों को जुल्मी टैक्स कलेक्ट करने के लिए और आर्मीज रखने के लिए टेम्पोररी पावर्स दी जाती थी और ये सिस्टम बहुत ही इफेक्टिव साबित हुआ। उसने 40 आज़ाद किए हुए गुलामों का एक ग्रुप बनाया, जिसे चहलगनी कहा जाता था और इनका काम था बादशाह को एडवाइस देना। अल्तमश की मौत एक जानलेवा बीमारी से हुई। मरने से पहले उसने अपनी बेटी रजिया को रूलर बनाया, लेकिन मिनिस्टर्स को यह बात पसंद नहीं आई कि औरत उन पर राज करे, इसीलिए उन्होंने अल्तमश के बेटे रुकनुद्दीन फिरोज को गद्दी पर बैठाया। But oh my god, he was so pathetic. कुछ ही महीनों में मिनिस्टर्स को समझ में आ गया कि भलाई इसी में है कि रजिया को ही गद्दी पर बैठाया जाए और इस तरह रजिया बनी इंडियन History की पहली फीमेल रूलर। लेकिन मुल्तान, बदाऊं, हंसी और लाहौर में उसके खिलाफ बगावत शुरू हो गई। उसके अपने मिनिस्टर्स भी उसको कुछ खास पसंद नहीं करते थे। उसने अपने हबशी गुलाम याकूत को आज़ाद करके ऊंचा रैंक दिया और उसकी मदद से सभी रेबिलियंस को ख़त्म किया। भटिंडा के गवर्नर अल्तुनिया ने भी उसके खिलाफ बगावत की। जब रजिया वहां पे आर्मी लेकर पहुंची तो अल्तुनिया ने याकूत को मर्डर करवा दिया और रजिया को कैद कर लिया। मजबूरी में रजिया को अल्तुनिया से शादी करनी पड़ी और भटिंडा से दिल्ली आते वक्त उस पर हमला हुआ और वो मारी गई। जैसा कि मिनहाजुस सिराज में रजिया के बारे में लिखा गया है, she had all the capabilities, her only fault was her being a woman.
उसके बाद slave dynasty का कंट्रोल चहलगनी के हाथों में चला गया। उन्होंने बहरम शाह, मसूद शाह और नसीरुद्दीन महमूद को एक के बाद एक रूलर बनाया और फाइनली चहलगनी का सबसे पावरफुल मेंबर गियासुद्दीन balban खुद रूलर बना और चहलगनी का कंट्रोल खत्म किया। उसने वापस इस डायनेस्टी को मज़बूत बनाया। उसने अपनी किंगडम में बगावत को रोकने के लिए जासूसों का नेटवर्क बनाया और एक मिलिट्री डिपार्टमेंट बनाया जिसे दीवान अर्ज़ कहा जाता है। उसने अपने आप को जिल्ले इलाही और नियाबत खुदाई का टाइटल दिया और पर्शियंस की तरह बादशाह को सजदा करने और उसके पैर चूमने का सिस्टम शुरू किया। उसने नवरोज़ का फेस्टिवल भी शुरू करवाया। उसके बाद उसका पोता कैकूबाद राजा बना और आखिरी राजा कयूमर्स को khilji डायनेस्टी के फाउंडर जलालुद्दीन khilji ने मार डाला और शुरू हुई khilji डायनेस्टी। जलालुद्दीन khilji को उसके भतीजे अलाउद्दीन khilji ने मार डाला। उसने गुजरात, रणथंभौर, मेवाड़, मालवा और जालोर के किंगडम्स को हराया और साउथ में अपने गुलाम मालिक कफूर को भेजा, जिसने यादवाज, काकटियाज, होयासलाज और पांड्याज को हराकर Delhi Sultanate को बहुत ज़्यादा फैलाया। वो पहला मुस्लिम राजा था जिसने पॉलिटिक्स और रिलीजन को अलग किया, saying that kingship knows no kinship. उसने पहली बार बगावत होने की वजह पर छानबीन की और चार ऑर्डिनेंसेस लागू किए। पहला ये कि जितनी भी ग्रांट्स में दी हुई ज़मीन है, उन्हें वापस ले लिया जाए। दूसरा ये कि जासूसों के नेटवर्क को और ज़्यादा ऑर्गेनाइज किया जाए। तीसरा ये कि शराब को बैन किया जाए। और चौथा ये कि नॉबल्स अपनी गैदरिंग्स और पार्टीज़ नहीं कर सकते हैं और ना ही राजा के परमिशन के बिना आपस में शादी कर सकते थे। वो पहला दिल्ली सुल्तान था जिसने परमानेंट आर्मी बनाई जिसे सैलरी दी जाती थी और उनकी डिस्क्रिप्शन को रिकॉर्ड किया जाता था जिसे हुलिया कहा जाता है और उनके घोड़ों को भी मार्क किया जाता था जिसे दाग कहा जाता है। उसने बाज़ार में सभी चीज़ों की कीमत फिक्स कर दी और मार्केट कंट्रोल डिपार्टमेंट बनाया जिसे दीवान रियासत कहा जाता था। उसने जुल्मी टैक्स कलेक्शन के लिए मुस्तखरज नामी ऑफिशियल पोस्ट बनाया। उनका काम था ज़मीन को नापना ताकि हर ज़मीन पर टैक्स फिक्स किया जा सके और वो टैक्स था 50 परसेंट। ओके, जिसको जिस पर हमला करना है करे, but this is outrageous. Alauddin Khilji के दरबार में अमीर खुसरू और अमीर हसन जैसे स्कॉलर्स रहते थे और उसने आलाई दरवाज़ा, सीरी का किला और हज़ार सुतून बनवाए। उसके मरने के बाद गद्दी के लिए दो चार मर्डर्स हुए और फाइनली राजा बना शिहाबुद्दीन khilji. फिर कुछ और मर्डर्स हुए और राजा बना कुतुबुद्दीन मुबारक khilji और फिर कुछ और मर्डर्स हुए और बाद में खुसरू खान राजा बना और फिर उसका भी मर्डर हो गया। जी हाँ, खुसरू खान को मारने वाला था गियासुद्दीन tughlaq और यहाँ से शुरू होती है tughlaq डायनेस्टी। उसने अलाउद्दीन khilji के सारे ऑर्डिनेंसेस को खत्म किया। उसने लैंड रेवेन्यू सिस्टम को भी खत्म कर दिया और बटाईदारी सिस्टम की शुरुआत की, जिसमें जमींदार अपनी ज़मीन किसान को दे देता था और फिर दोनों पैदा हुई फ़सल को बांट लेते थे। उसने अपनी किंगडम में नहर यानी कनाल्स का सिस्टम को ठीक किया और पोस्टल सिस्टम को भी बहुत बेहतर बनाया, जिससे पूरी एम्पायर की कम्युनिकेशन बहुत ही आसान हो गई। उसके बेटा जौना खान ने उसके ऑनर में एक मंडप यानी पवेलियन बनाया और वो पवेलियन गियासुद्दीन tughlaq के ऊपर गिर गया और उसकी मौत हो गई। सीरियसली, पहले पोलो खेलने से और अब बिल्डिंग गिरने से।
नहीं, हो क्या रहा है? उसके बाद उसका बेटा जौना खान मोहम्मद बिन Tughlaq के नाम से राजा बना। You know, जब भी हम किसी एम्पायर के बारे में पढ़ते हैं तो हम उसके अचीवमेंट्स के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन मोहम्मद बिन Tughlaq शायद इकलौता ऐसा राजा है जिसकी मिस्टेक्स के लिए उसको याद किया जाता है। सो मच इंपॉर्टेंस। वो Delhi Sultanate का सबसे एजुकेटेड राजा था, लेकिन उसका कुछ फायदा नहीं हुआ। इनफैक्ट उसने पाँच बड़े स्टेप्स लिए हैं जिनसे उसकी एम्पायर को बहुत नुकसान पहुँचा। पहला ये कि उसने गंगा और यमुना नदी के दोआब इलाके में टैक्स को बढ़ाकर 50% कर दिया और साथ में नए टैक्सेस भी लागू किए, विच वाज एपिक फेल। दूसरा ये कि उसने अपनी कैपिटल बदलकर दिल्ली से देवगिरी या दौलताबाद किया, जिसमें बहुत नुकसान हुआ, लेकिन कुछ सालों बाद उसने सोचा कि ये एपिक फेल है तो उसने दोबारा अपनी कैपिटल को दिल्ली कर दिया। तीसरा ये कि उसने सिल्वर कॉइन्स की जगह ब्रोंज कॉइन लागू किए हैं जिनकी वैल्यू सेम थी। नतीजा ये हुआ कि घर घर में जाली सिक्के बनने लगे। ये तो अपने आप में एक एपिक फेल था ही, लेकिन बाद में उसने ऐलान किया कि सारे ब्रोंज कॉइन गवर्नमेंट को वापस कर दिए जाए और बदले में उन्हें उतने ही सिल्वर कॉइन्स दिए जाएँगे, और लोगों ने और भी ज्यादा जाली कॉइन्स बनाने शुरू किए और फिर एक्सचेंज में सिल्वर कॉइन्स पाए। चौथा ये कि उसने खुरासान पर हमला करने के लिए एक बड़ी सी आर्मी भेजी, लेकिन जब सारा खर्चा हो चुका तो फिर उसने एक्सपेडिशन कैंसिल कर दिया, या अनदर एपिक फेल। और पांचवा ये कि उसने हिमाचल प्रदेश और कराची के पहाड़ी इलाके पर चढ़ाई की और उसकी बची कुची आर्मी भी खत्म हो गई। उसकी 25 साल की हुकूमत में 36 रिवॉल्ट्स हुए। ताजुब की बात यह नहीं है कि उसके राज में 36 रिवोल्ट्स हुए, ताजुब की बात यह है कि आखिर उसने 25 साल तक हुकूमत कैसे की। इन रिवोल्ट्स में दो इंपॉर्टेंट किंगडम्स बने, विजयनगर और बहमनी, जिनके बारे में हम अगले एपिसोड में बात करेंगे। उसके दौर में इब्न बतूता दिल्ली आया था और उस वक्त की इंडिया को अपनी किताब सफरनामा में कैद किया। आखिर में मोहम्मद बिन Tughlaq बीमार होकर मर गया और जैसा कि अब्दुल कादिर बदायूनी ने कहा, the sultan was freed from his people and the people from sultan. उसके बाद उसका कजिन फिरोज शाह Tughlaq राजा बना, लेकिन उसके दौर में पूरी Delhi Sultanate खोखली हो गई थी और उसने अंपायर को बचाने की जगह बस अथॉरिटीज को खुश करने की कोशिश की और उल्टे सीधे रूल्स बनाए। उसने इक्तदारी सिस्टम और आर्मी को हेरिडेटरी कर दिया, यानी बाप की अथॉरिटी उसके बाद उसके बेटे को मिलेगी। उसने अपनी आर्मी में सैलरी का सिस्टम खत्म करके उन्हें कुछ जमीन का हिस्सा टैक्स वसूलने के लिए दे दिया, जिससे गरीब किसानों की हालत बहुत खराब हो गई। उसने ढेर सारे कनाल्स बनवाए और पानी पर हासिल शर्ब यानी वाटर टैक्स लगाया। ओके, अब ज्यादा हो रहा है। उसने गुलामों के लिए दीवाने बंदगान बनवाई और एक हॉस्पिटल दारुशिफा बनवाई। उसने फिरोजाबाद, फिरोजपुर, जौनपुर और फतेहाबाद के शहर बसाए। उसने अपनी ऑटोबायोग्राफी फुतुहात फिरोज शाही लिखी। उसने पहली बार अशोकन इंस्क्रिप्शन को डिकोड करने की कोशिश भी की और उसने बहुत सारे संस्कृत बुक्स को पर्शियन में ट्रांसलेट भी किया। उसके मरने के बाद कुछ नॉट सो इंपॉर्टेंट रूलर्स आए जिनके बारे में बताने के लिए कुछ नहीं है।
Delhi Sultanate की शुरुआत से ही मंगोल्स के हमले का खतरा मंडरा रहा था और आखिर में Genghis Khan के एक डिसेंडेंट Timur ने नसीरुद्दीन महमूद के राज में इंडिया पर हमला कर दिया और बेतहाशा लूटमार की और अपने गवर्नर खिज्र खान को रूलर बनाकर चला गया। खिज्र खान ने सैयद डिनेस्टी की शुरुआत की, लेकिन डिनेस्टी में बताने को कुछ खास नहीं है। उसके बाद बहलोल लोधी ने लोधी डिनेस्टी की शुरुआत की। लोधी तुर्क नहीं, बल्कि अफगानी थे। बहलोल लोधी ने Delhi Sultanate को दोबारा उस स्टेटस पर ले जाने की कोशिश की, जो tughlaq और सैयद के आने से पहले था। Tughlaq के दौर में जौनपुर एक इंडिपेंडेंट स्टेट बन गया, जहाँ शर्की डिनेस्टी की हुकूमत थी, लेकिन बहलोल लोधी ने दोबारा जौनपुर पर कब्जा किया। उसने बहलोली नामी नए सिक्के भी चलाए। उसके बाद उसका बेटा निज़ाम खान सिकंदर शाह लोधी के नाम से गद्दी पर बैठा। उसने आगरा का शहर बसाया और उससे अपना कैपिटल बनाया। उसने ज्वालामुखी टेंपल को गिरवा दिया। वो एक पोएट भी था। उसका पेन नेम था गुलरुखी। उसने एक बुक भी लिखी जिसका नाम था लहजात सिकंदरी और उसके दौर में मेडिसिन की एक संस्कृत को बुक को भी फरहंग सिकंदरी के नाम से पर्शियन में ट्रांसलेट किया गया। उसके मरने के बाद उसके बेटे इब्राहिम लोधी को रूलर बनाया गया, लेकिन रूलर बनते ही उसने सारी अथॉरिटीज अपने हाथ में कर ली। उसने मेवाड़ के राणा सांगा से जंग की और हार गया। पंजाब के गवर्नर दौलत खान लोधी ने भी उसके खिलाफ बगावत कर दी और Babur को इंडिया पर हमला करने की दावत दी और पानीपत की पहली जंग में इब्राहिम लोधी Babur के हाथों मारा गया। अब हम बात करेंगे Delhi Sultanate की एडमिनिस्ट्रेशन की। उनकी किंगडम में सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर होता था वजीर। आर्मी कमांडर को कहते थे अर्ज ममालिक। रिलीजन के मामलों को संभालने के लिए वो हनफी स्कूल ऑफ लॉ को फॉलो करते थे, जो उनके रिलीजियस लॉ का डिपार्टमेंट दीवान रिसालत के कंट्रोल में था। मुस्लिम्स के आपस के मामले हनफी लॉ से तय होते थे, लेकिन हिंदुओं के मामले उनकी पंचायत में उनके अपने लॉज के मुताबिक होती थी। दिल्ली सुल्तानों की इंटेलिजेंस एजेंसी भी थी, जिसे बारिद कहा जाता था। उन्होंने पूरी किंगडम को इक्ता में बांटा और उनको शिक में और उनको परगनाज और चौरसी में डिवाइड किया। Delhi Sultanate में ढेर सारे डिपार्टमेंट्स अलग अलग काम के लिए बनाए गए। यह है उनकी लिस्ट। Delhi Sultanate चार तरह के टैक्सेस वसूलते थे। खराज यानी लैंड रेवेन्यू और खम्स यानी जंग में लूटी हुई चीज़ों का ट्वेंटी परसेंट, ज़कात यानी सेविंग्स का टू पॉइंट फाइव परसेंट। ज़कात दरअसल गवर्नमेंट टैक्स नहीं था, बल्कि इस्लाम के पांच पिलर्स में से एक है, यानी हर आदमी ये टैक्स अपनी मर्जी से रिलीजियस ऑब्लिगेशन समझकर देता था और ये पैसा सरकारी खजाने में नहीं बल्कि गरीबों की मदद में खर्च होता था। लेकिन ज़कात सिर्फ मुस्लिम्स देते थे, हिंदू नहीं। हिंदुओं पर एक अलग टैक्स था जो मुस्लिम्स को नहीं देना पड़ता था, जिसे जिजिया कहते हैं। Delhi Sultanate में फौज में सिर्फ मुस्लिम रह सकते थे और सिर्फ मुस्लिम ही जंग कर सकते थे। बाकी रिलीजन के लोगों को फौज में शामिल होने की इजाज़त नहीं थी, बदले में उन्हें जिजिया टैक्स देना पड़ता था। उनके दौर में ढेर सारी बुक्स लिखी गईं, यह है उनकी लिस्ट।
Delhi Sultanate की शुरुआत इन्वेजन से हुई, लेकिन उनकी अगली जनरेशन यहीं पली बढ़ी और हमारी सोसाइटी का हिस्सा बन गई। उनके आने के बाद लोगों के अंदर एक कम्युनल फीलिंग थी, लेकिन बीच में कुछ ऐसा हुआ कि ये कम्युनल फीलिंग बिल्कुल ख़त्म हो गई। और हम पढ़ेंगे कि किस तरह अकबर का कमांडर जनरल एक हिंदू राजपूत था और शिवाजी का आर्टिलरी डिवीजन का लीडर था एक मुसलमान। तो इतनी अच्छी दोस्ती का माहौल कैसे बना, जानेंगे अगले एपिसोड में। This show is brought to you by Semicircle. A special thanks to our history consultant Pushpal Chongdar, our music composer Zohran Sajid and our graphics team Pixel Theory. ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए log on to semicircle dot in. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को SCRIBE करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने सजेशंस हमें कमेंट्स में लिखकर बताएं। Thanks for watching.